जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पे, आज की हम सीरीज करेंगे आपके कंप्यूटर की, और कंप्यूटर के 25 प्लस एमसीक्यू यहाँ पे हम करने वाले हैं, जो कि आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं। एंड आपके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं यहाँ पे हमें लगे, कुछ बेसिक क्वेश्चन भी आपके हैं, जिसमें कि क्योंकि कुछ क्वेश्चंस आपके बेसिक भी आपसे पूछे जा सकते हैं। आज हमारा है आपका पार्ट सेवन। इसके पहले कि अगर आपने पार्ट सिक्स अभी तक नहीं वॉच किए हैं तो लिंक आपको मिल जाएगा आपके टॉप पे आई बटन पे, और आप वहाँ से प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। आज हम करेंगे पार्ट सेवन एंड इसी के साथ हमारा पहला क्वेश्चन है आज का कि अक्षर तथा चिन्ह, अक्षर तथा चिन्हों को बाइटों में स्टोर करने की जो विधि होती है, बाइटों में स्टोर करने की जो विधि होती है, इसे क्या कहा जाता है। तो याद रखिएगा आप सभी, इसे क्या कहा जाता है दोस्तों, इसे कहा जाता है कोडिंग सिस्टम। इसे क्या कहा जाता है, कोडिंग सिस्टम कहा जाता है, जो अक्षर तथा चिन्हों को बाइटों में स्टोर करने की जो विधि होती है। क्लियर है आप सभी को। सेकेंड क्वेश्चन कीजिएगा कि इनमें से किसका संबंध कंप्यूटर के प्रोसेसर से नहीं है, जैसे कि आई सेवन हो गया, केल्रेन हो गया, फिर ड्यूल कोर हो गया। देखिए अगर कंप्यूटर के प्रोसेसर की बात की गई तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है आप सभी के सामने। कंप्यूटर के प्रोसेसर में एंड्रॉयड नहीं आएगा। एंड्रॉयड एक मोबाइल का अगर हम देखें तो आपका है आपका प्रोसेसर, जो कि आपके मोबाइल में आपको देखने को मिलता है एंड्रॉयड। बट अगर हम देखें कंप्यूटर में अगर हम देखें तो ये आपको नहीं मिलता है। तो कंप्यूटर के प्रोसेसर में एंड्रॉयड नहीं आता है। ठीक है, आप सभी का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। Then अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला कंप्यूटर इनमें से जो कि कहाँ पर स्थापित किया गया था। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के लिए बनता है, क्योंकि भारत का पहला कंप्यूटर जो है आपके स्थापित किया गया था भारतीय सांख्यिकी संस्थान जो है आपके इंडियन स्टेटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, जो कि आपके कहाँ पर, कोलकाता में है, और यहीं पे भारत का पहला कंप्यूटर जो कि आपके स्थापित किया गया था। तो आप सभी का राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट। Then अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी इनपुट इकाई है, और बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है आपका कि इनपुट डिवाइस आपके इनमें से कौन कौन सी हैं, जैसे कि माउस अगर हम देखें, फिर कीबोर्ड हो गया, स्कैनर हो गया, तो इनमें से सभी, इनमें से सभी आपका राइट आंसर है, क्योंकि ये सभी आपके जो हैं इनपुट डिवाइसेज हैं आपके। तो डी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर है। Then अगला क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, क्योंकि हमने आपको बोला है कि कुछ बेसिक क्वेश्चन भी आपको करने को मिलेंगे। कंप्यूटर का हिंदी में क्या नाम है आपके, तो कंप्यूटर का हिंदी में नाम है आपके संगणक बोला जाता है। ठीक है, किस भाषा से आपके देखें, कंप्यूट, कंप्यूट प्लस ई आर। ठीक है, तो कंप्यूट अगर हम देखें एक तरह से जो कि आपके लैटिन भाषा से आपके देखें तो इसका एक तरह से नाम पड़ा है, और आपका कंप्यूटर का हिंदी में क्या नाम होता है, तो संगणक आप सभी का करेक्ट आंसर है। सेकंड ऑप्शन आपका राइट आंसर है। इससे पहले आप सभी के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन एक बार हम देख लेते हैं इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म अनअकैडमी के बारे में, जहां पे आपको मिलेगा एमपीपीएससी के एग्जाम के नोट्स एंड सभी आपके कौन कौन से बैच चल रहे हैं इसके बारे में बात करें। दिसंबर मंथ के बैच आप सभी देख सकते हैं कि दिसंबर सिक्सटीन से आपका रिवीजन बैच स्टार्ट हुआ है एमपी पीबी एंड व्यापम का, and complete batch for group four assistant का दिसंबर सेवनटीन से स्टार्ट हुआ, and Darshan MPPSC prelims and mains का बैच ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर से, फिर आपका देखें तो 15 दिसंबर से आपका अनुदर्शन MPPSC prelims and mains का बैच जो कि आपका कंटिन्यू है एंड ये Rapid Revision Batch है जो कि 8 दिसंबर से आपके लिए कंटिन्यू किया जा रहा है। एंड ये टारगेट MP patwari बैच है जो कि 90 डेज का 28 नवंबर से आपके लिए कंटिन्यू है। और एक ही सब्सक्रिप्शन पे आप सभी यहाँ पे कंप्लीट कोर्सेज आप सभी कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम देखिए कोड क्या अप्लाई करना है तो आप सभी याद रखिएगा। एंड इसके बाद हम फास्टली सभी क्वेश्चन को करेंगे। तो M P exams ten, M P exams ten code के साथ आप सभी ले सकते हैं कोर्स। देखिए करते हैं हम अगला क्वेश्चन कि पहले कंप्यूटर माउस का निर्माण किसने किया था। पहले कंप्यूटर माउस का निर्माण जो है किसके द्वारा किया गया था, यहाँ पे दिए गए ऑप्शंस में से आप सभी को बताना है। तो आप सभी का राइट आंसर क्या है, सेकंड ऑप्शन आप सभी का करेक्ट आंसर है। डगलस एंजल वेट अगर हम देखें यहाँ पे तो आप सभी का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि जब पीसी पर हम किसी भी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं उस समय डॉक्यूमेंट जो होता है अस्थायी रूप से कहाँ पर स्टोर होता है। जो डॉक्यूमेंट होता है अस्थायी रूप से कहाँ पर स्टोर होता है। जब पीसी पर हम किसी भी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं तो उस समय डॉक्यूमेंट जो होता है अस्थायी रूप से कहाँ पर स्टोर होता है, ये आप सभी को आंसर करना है। तो आप सभी का राइट आंसर है। देखिए यहाँ पे अगर हम देखें आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। दिए गए ऑप्शंस में से रैम रैंडम एक्सेस मेमोरी इसका होता है फुल फॉर्म। एक बार सभी फुल फॉर्म देख लेते हैं। सीपीयू का फुल फॉर्म होता है जो कि आसान है आपके लिए, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। रैम का फुल फॉर्म होता है random access memory and read आपका जो रोम का फुल फॉर्म होता है, रोम का फुल फॉर्म होता है read only memory. And CD ROM का फुल फॉर्म क्या होता है, तो सीडी का होता है कॉम्पैक्ट डिस्क एंड रोम जुड़ा हुआ है तो रीड ओनली मेमोरी। तो इस तरह से सभी फुल फॉर्म आप सभी याद रखिएगा। बी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि पहले से चल रहे कंप्यूटर को रिस्टार्ट करना क्या कहलाता है। कोई भी कंप्यूटर पहले से चल रहा है, अगर हम बात करें उसे रिस्टार्ट करने की विधि को आप क्या बोलते हैं, तो इसे हम बोलते हैं रिबूटिंग। इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं रिबूटिंग। तो आप सभी का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है कि डॉट कॉम डोमेन का जो संबंध है इनमें से किस क्षेत्र के साथ है, किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ है डॉट कॉम, व्यापारिक संस्था से, व्यक्तिगत विशेषता से, कला से या ये सभी। देखिए डॉट कॉम जो होता है ना एक तरह से कॉमर्शियल होता है, ठीक है। कॉमर्शियल अगर हम देखें तो व्यापारिक संस्था से जुड़ा हुआ है आपके। डॉट कॉम जो है आपका ये व्यापारिक संस्था से जुड़ा हुआ है आपके। तो आप सभी का राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट। अगला क्वेश्चन है कि प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर प्रयोग करते थे किसका, वैक्यूम ट्यूब का, ट्रांजिस्टर का, सिलिकॉन चिप का या मैग्नेटिक कोर का। प्रथम पीढ़ी के जो कंप्यूटर थे किसका प्रयोग करते थे, तो आप सभी के लिए आसान सा क्वेश्चन है, वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग करते थे। किसका प्रयोग करते थे, वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग करते थे आपके। तो फर्स्ट, फर्स्ट आंसर आप सभी का राइट आंसर है। एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए कि पहली पीढ़ी का जो टाइम है 1942 एंड 55 है और इसका जो प्रयोग किया गया था इसमें वैक्यूम ट्यूब का किया गया था। सेकेंड है आपके दूसरी पीढ़ी 56 से 65 एंड ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया गया था सेकेंड पीढ़ी में। तीसरी पीढ़ी का टाइम है 66 से 75 एंड इसमें आपके आईसी का प्रयोग किया गया था, इंटीग्रेटेड सर्किट, आईसी का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है आपके। चौथी पीढ़ी में आपके 1976 से अगर हम देखें और ये इसमें माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग किया गया जो कि करंट टाइम पे आपके चल रहा है। यहाँ पे थोड़ा सा ईयर आप सभी करेक्ट कर लीजिएगा। और पांचवी पीढ़ी जो है इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग किया जाएगा, एआई का प्रयोग किया जाएगा। तो कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ हमने यहाँ पे शेयर किए। Then अगला क्वेश्चन है कि समग्र डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करने के लिए इनमें से किसका प्रयोग किया जाता है? समग्र डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के लिए इनमें से किसका प्रयोग किया जाता है दिए गए ऑप्शंस में से? राइट आंसर है आप सभी का। देखिए कंट्रोल प्लस एन अगर हम देखें यहाँ पे आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। कंट्रोल प्लस एन अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप सभी का राइट आंसर है दिए गए ऑप्शंस में से। देखिए इसमें कंट्रोल प्लस एन नहीं, आपका यहाँ पे control plus A, sorry by mistake आपका ए ऑप्शन हुआ। देखिए यहाँ पे देखें तो कंट्रोल प्लस ए, क्योंकि क्या बोला गया, समग्र डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करने के लिए इनमें से किसका प्रयोग किया जाता है, तो आपका कंट्रोल प्लस ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर के आविष्कारक कौन है? तो आसान सा क्वेश्चन है, कंप्यूटर के आविष्कारक आप सभी से पूछा गया और आपका राइट आंसर हो जाएगा चार्ल्स बेबेज, ऑप्शन बी आप सभी का करेक्ट आंसर है। Then next question है कि सबसे पहले कंप्यूटर का नाम क्या है? सबसे पहले कंप्यूटर का नाम क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? आप सभी कमेंट करके बताएंगे, आप सभी कमेंट करके बताएंगे इसका फुल फॉर्म क्या होता है। सबसे पहला कंप्यूटर जो था एनिएक था। सबसे पहला कंप्यूटर कौन सा था आपका? एनिएक। एंड इसका फुल फॉर्म क्या होता है कमेंट करके बताइए, आप सभी के कमेंट का वेट किया जा रहा है। एंड आप सभी यहाँ पे इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि इसी तरह से और भी सब्जेक्ट की सीरीज जो है आपके लिए प्रोवाइड की जाए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करनी है क्वेश्चंस की। आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई थी? आपके दिए गए ऑप्शंस में से अगर हम बात करें कि आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई थी, तो आप सभी का राइट आंसर है ऑप्शन सी, दिए गए ऑप्शंस में से। Then अगला क्वेश्चन है कि कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब से आई? कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब से आई? तो आपका ये वर्ष है 1960। 1960 से अगर हम देखें कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति देखने को मिलती है। डी आंसर आप सभी का राइट आंसर है। Then अगला क्वेश्चन है कि कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? ये क्वेश्चन आपका रिपीट क्वेश्चन है। और कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? तो संगणक अगर हम देखें तो इसका हिंदी नाम हो जाएगा आपका भी आंसर करेक्ट आंसर है। Then अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? आपके दिए गए ऑप्शंस में से इनमें से कौन सा जो कि सर्च इंजन नहीं है आपके दिए गए ऑप्शंस में से सर्च इंजन कौन सा नहीं है? आप सभी का राइट आंसर है। देखिए इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है ये आप सभी को बताना था, तो वोल्फ्राम अल्फा, वोल्फ्राम अल्फा जो है आपका एक सर्च इंजन नहीं है आपका। डी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे कि इंटरनेट के पते में आपका जो इंटरनेट का जो एड्रेस होता है, आप ऐसा कह सकते हैं इंटरनेट के जो एड्रेस में एच टी टी पी होता है, एच टी टी पी, इसका सही विस्तृत रूप क्या होता है आपके एच टी टी पी का? प्रीवियस भी हमने इस क्वेश्चन को किया है। इसका जो फुल फॉर्म होता है hyper text transfer protocol. Hyper text transfer protocol H T T P का फुल फॉर्म होता है। तो आप सभी को याद रखना है, डी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि मल्टी प्रोसेसिंग क्या होता है आपके? मल्टी प्रोसेसिंग एक प्रोसेस के द्वारा होता है या एक से अधिक प्रोसेसर के द्वारा होता है, बिना किसी प्रोसेसर के। देखिए मल्टीमीडिया कह सकते हैं, या कोई भी आपका वर्क है जो एक तरह से कई लोग मिल के करते हैं तो इसे एक तरह से मल्टी प्रोसेसिंग होता है, ठीक है। तो एक से अधिक जो प्रोसेसर द्वारा अगर हम देखें तो ये कहलाता है आपका मल्टी प्रोसेसिंग। तो बी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्टिकल मेमोरी है आपका? ऑप्टिकल मेमोरी इनमें से कौन सा है आपके? ऑप्टिकल मेमोरी में अगर हम देखें तो सी डी रोम आपका हो जाएगा। सी डी रोम जो है आपके ऑप्टिकल मेमोरी के अंतर्गत आता है। तो सी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर है। देन अगला क्वेश्चन है कि सीपीयू में कंट्रोल मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होता है सीपीयू में? सीपीयू का फुल फॉर्म अभी आपको बताया गया सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, और सीपीयू में कंट्रोल मेमोरी और तीसरा जो यूनिट होता है वो होता है arithmetic logic unit. Arithmetic logic unit अगर हम देखें तो इसका थर्ड पार्ट है आपका। तो डी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर है। देन अगला है कि सीपीयू के एएलयू में क्या क्या शामिल होता है आपके, जैसे कि सीपीयू के एएलयू में, तो सीपीयू में आपका आता है एएलयू, एएलयू के अंतर्गत अगर हम देखें तो आपका रजिस्टर शामिल होता है, ठीक है। क्या शामिल होता है? रजिस्टर, ठीक है। तो आप सभी का सेकेंड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। देन अगला क्वेश्चन है कि गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है, यानी कैलकुलेशन जो आपके की जाती है एक तरह से, जो आपके किसके किसका प्रयोग किया जाता है इसमें, तो एएलयू का, क्योंकि इसका फुल फॉर्म से ही आप सभी देख सकते हैं। अगर हम देखें तो लॉजिकल वर्क अगर हम बात करें किससे के थ्रू किए जाते हैं तो एएलयू के थ्रू किए जाते हैं। अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट इसका होता है फुल फॉर्म एएलयू का, ठीक है। सी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर है। देन अगला क्वेश्चन है, एक हार्डवेयर डिवाइस जो डाटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है वह क्या कहलाता है? एक हार्डवेयर डिवाइस जो डाटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में आपके परिवर्तित करता है वह कहलाता है प्रोसेसर। वह क्या कहलाता है आपका? वह कहलाता है प्रोसेसर, जो कि आपके एक अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है। तो आप सभी का राइट आंसर है। देन अगला नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का कि प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग आपके इनमें से कौन कौन से हैं? प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग आपके इनमें से कौन कौन से हैं, जैसे कि हो गया ALU, arithmetic logic unit, then आपके देखें तो कंट्रोल यूनिट एंड आपके देखें तो रजिस्टर। तो आप सभी का जो राइट आंसर है बी आंसर आपका करेक्ट आंसर है दिए गए ऑप्शंस में से। तो ये थे आज के हमारे 25 क्वेश्चन। कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए कि आपके अनअकैडमी एप्लीकेशन पे आपको Test Series भी मिल रहा है, टेस्ट शेड्यूल किए जाते हैं। देन यहाँ पे देखें तो फ्री एंड प्लस क्लासेज आपको मिल रही हैं। एंड सब्सक्रिप्शन का बेनिफिट ये है कि आप अनलिमिटेड एक्सेस ले सकते हैं ऑल एजुकेटर्स की एनी कैटेगरी, आप जिस कैटेगरी पे ज्वाइन करते हैं। एंड LIVE CLASSES आपको मिल रही है, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन आपको मिल रहा है, Test Series आपको मिल रही है, प्रैक्टिस क्वेश्चन मिल रहे हैं, तो ये सब कुछ आपको मिल रहा है। एंड इसी तरह से आप सभी डेली ऐसे वीडियो के लिए आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड इस आप सभी वीडियो को, आप सभी इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड सर्कल के साथ जरूर शेयर करें, जिससे इसी तरह से आपको और भी सीरीज आपको मिले ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। एंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा आप सभी।